हेलो इस्टुदेंट्स वेलकम तू साइकेड़ी एंड टुड़े वी आर गोइंग पो डिसकस एन इंपोर्टेंट टॉपिक ऑफ चैप्टर 19 एक्सक्रेटरी प्रोड़क्स एंड देर एलिमिनेशन विच इस यूरीन फॉर्मेशन तो बच्चो यह टॉपिक इसी से लिंक है तो अब तक हगहा उराओं आरे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं कराऊ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीए बैल आassy को दबा दीजिए ताकि साहकेडमी से आनों आने वाली अपको सब लेक्ट्टिश सब्सक्राइए वाले हैं यूरीन फोर्मेशन चुप करने वाले हम यूरीन रहे से पहले हमारा इन फिल्ट्रेशन ऩेवाला फिल्ट्रेशण ओप गलो मेरवलस क्या होता है अगर आपको यह भी नहीं पता है तो वब्लाइब बटन में चैप논 के प्ले rains का और प्लेलिस्त को देख लीए इसमें पहले लेक्चर आपको बता देगा ठीक है बच्चो तो अगला होता इसमें ट्यूबलर रीम री अब्जोबश्च नाम से पता लग्राएं प्लिए किसे लिए तो ट्यूब्स में होने वाला तो फ्लू को पहले और तीसरी देखी ती हमने डी सुटी यानि के डिश्टल कॉन्वलेटिट इसके बाद हमने एक चौती भी देखी ती वैसे तो विच इस हमें करें कलेक्टिंग डक्ट अब कलेक्टिंग डक्ट में भी सिक्रीशन होता है कुछ absorption और वाकी एक्षा को तुरी इंफॉर्मेशन के लिए सबसे पहले ग्लोमेयूर्ला। फिल्ट्रेशन निसे पहले हम बात कर लेता है पिशले लेक्षर से पता ही है के सबसे निकल जानते हैं यह ग्लो मेरलोस होता अब जहां से यह जो है हमारी इस्ट्रॉक्चर आ रही है यह वाला पार्ट तो यह तो था हमारा efferent arteriol और वहीं जहां से ब्लड जा रहा था यह था हमारा efferent arteriol तो ब्लड आ रहा था efferent arteriol से जा रहा था efferent arteriol से और यहीं एक नीचे कप शेप की स्ट्रॉक्चर ती विचेज वट बोमन कैपसूल चीक है बच्चो तो ग्लो मेरूला फिल्ट्रेशन बिगेंस वैन ब्लेड एंटर दा ग्लो मेरूलस त्रूदा efferent arteriol जैसे कि मैंने बताया efferent arteriol से ब्लेड आएगा वाटर और नाइट्रोजिनस वेस्ट जो है यह ग्लो मेरूलस से ब्लेड से मूवज हो जाएगी और प्रोटीन जो है जितना भी प्रोटीन है वो सारा efferent arteriol से निकल जाएगा तो होता क्या है कि वाटर और जितनी नाइट्रोजिनस वेस्ट है जो हमें एक्सक्रीट करनी है वो तो ग्लो मेरूलस से कहा जाएगी बोमन कैप्सूल में और बाकी जो हमारे प्रोटीन है ब्लेड में वो सारा हमारा क्या हो जाएगा इफरेंट आयfinden उस्टे ए म क्रीट को फिल्टर कड़ी आगे देखता है तो ग्लो मेरूलर कैपिलरी का जो प्लेड प्रेशर होता है वो filtrate को affect करता है और तीन लेयर से उसको filter करता है कितने लेयर से उसको filter करता है तीन लेयर से तो ऐसे कुछ हमने structure बता है अभी glow merulus की कि ये तो हमारी होगी efferent artery होगी efferent artery होगी और नीचे कप शेप की structure होगी ठीक है बच्चो तो glow merulus की जो हमारी है capillaries है ये surrounded होती है विद्दा endothelium ये endothelium से surrounded होती है वही बोमन capsule की जो ये layer है ये सराउंडिड होती है epithelium से ये कैसे सराउंडिड होगी epithelium से तो बच्चो जैसा हमने देखा था chapter 17 में भी हमने देखा है chapter 17 में क्या होता है chapter 17 में alveolar capillary और alveolar cavity के बीच में एक membrane होती है फिर हमने chapter 18 में भी कुछ ऐसा देखा heart के केस में के वहां पर pericardium के बीच में एक fluid होता है तो ऐसे ही यहां पर क्या होता है कि ग्लो मेरूलर की जो cells है endothelium और बोमन capsule के जो cell है epithelium इनके बीच में एक membrane होती है basement membrane कौन सी membrane basement membrane अगर आपने chapter 17 नहीं पढ़ा उपर आई वर्टल मुसकर लिंग का रहा हुग आप chapter 17 भी पढ़ सकते हैं तो चलिए आगे हम देखते है epithelial cells अब बात आती है कि भई जो हमारे epithelial cells ते यह बोमन capsule के जो epithelial cells ते हमारे बोमन capsule के तो बोमन capsule के epithelial cells को हम कहते हैं क्या podocytes क्या कहते हैं और यह इस प्रकार से मतलब इस manner में arranged होता है माली जी यह epithelial cell यह epithelial cell यह epithelial cell तो इनके बीच में कुछ minute pores होता है minute pores spaces होता है चोटे-चोटे से जिनको हम slit pores या filtration slits कहते हैं यहां से filtrate निकलेगा यहां से filtrate निकलेगा चीक है अब बात आती है फिल्ट्रेशन रेट यह definition जो है थोड़ी सी important है पूछली जाती है कभी कभी ग्लो मेर वेफिल्ट्रेशन रेट होता है कि कितना filtrate प्रड्यूस्ट हुआ कि दिनी के द्वारा हर minute एक minute देखे एक हमने पहले पड़ा पहले हमने जो देखा था हमने देखा था कि किदनी कितना blood filter कर रहे हैं ब्लेट को फिल्ट्र करना और फिल्ट्रेट को फॉर्म करना तो अलग अलग बात हैं कैसे मान लीजे 100 ml of blood हमारी किदनी ने फिल्ट्र करा तो यह तो हुआ किदनी का amount जो उसने अब लिए 5 ml जो है हमारा फिल्ट्रेट बना 95 ml निकल यह फाइव एमल हमारा बोमन कैप्सुल माया तो यह जो फाइव एमल है यह कहला जाएगा अगे देखते हैं नेक्स्ट इस और यूरीन फॉर्मेशन का सेकेंड स्टैप ट्यूबलर रियब्सॉप्शन नाम से पता लग रहा है जो आयन मोलीकूल्स हमारी बोडी की जरूरत के थे हमारी बोडी को उन आयन मोलीकूल्स की जरूरत थी वह भी क्या हो गए वो फिल्ट् सबस्क्राइब करना कहाँ पर पी सीटी में पिसीटी में लूप औ फेली में फीवन क्लेक्टरिंग।ुट्प ने भी स्ट्स्यक्ट रिये भी का रिये टयूरत आर्शिन चेम नेight को जरूरत है जैस्य कि सोड्यूं आयन ग्लुकोस ऑप्यंट एक्सक्राइस सोडियम आयन, ग्लुकोस, अमिनो एसिडेंट, एक्सेक्टा, इनको रिएब्सॉर्ब करना, जो जिनकी रिक्वार्मेंट है, उनको हम क्या कहेंगे, ट्यूबुलर रिएब्सॉर्प्शन, अब कुछ सब्स्टेंसी जो है, वो एक्टिवली एब्सॉर्प कर लिए जाते हैं, और कुछ सब्स्टेंसी जो प्सिवली एब्सॉर्प कर लिए, अब यह एक्टिवली एब्सॉर्प्शन क्या है और पैसिव एब्सॉर्प्शन क्या है? तो यह चैप्टर 8 में, फ़स्ट रम मैं आप लोग पढ़कर आएंगे, कि एक्टिव एब्सॉर्प्शन में ATP के बर में होता है ठीक है तो glucose और amino acid जो है यह active reabsorb होंगे glucose और amino acid active reabsorb होंगे वही water जो है वह passively reabsorb हुगा यानि glucose amino acid को reabsorb करने के लिए ATP हमें utilize करनी पड़ेगी लेकिन water को reabsorb करने के लिए ATP utilize नहीं करनी पड़ेंगी ठीक है बच्चो आगे देखते हैं नेक्स्टी सिक्रेशन तो यह थार्ड स्टेप है यूरीन फॉर्मेशन का या लास्ट स्टेप कह सकते हो पोटेशियम आयन हाइड्रोजन और अमोनिया यह सिक्रीट होते हैं आयोनिक और एसिड बेलेंस हमारी बॉड़ी का करने लिए और जैसे हम नहीं चाहती कि अमोनिया भी रहा हमारी बोढ़ी में क्यू कि इससे जो है सिडिक बेलेंस हमारी बॉड़ी के बिढ़ सकता है तो वह आमोनिया बिलेंस देती है इन सबी प्रकार का सिडिय कर देती है निल्हें नेक्स्ट कबडा है उसको हमें इस बाएगराम से एक बार इस दौरान क्या हुआ ब्लेड आया ग्लो मेरूलस में और फिर एफरेंट आट्रियोल में गया ग्लो मेरूलस से एक फिल्ट्रेट फॉर्म हो गया जिसको हमने नाम दिया क्या ग्लो मेरूलर फिल्ट्रेशन ग्लो मेरूलर फिल्ट्रेशन फिर पीसीटी में गया proximal convolated tubule handle loop में गया D centi में गया collecting duct में गया इस दोरान क्या हुआ इस दोरान tubular reabsorption हुआ क्या हुआ tubular reabsorption हुआ tubes में जो भी ions molecules जो body की requirement इवो reabsorb कर लिए उसके बाद ये कहा गया ये collecting duct में गया collecting duct से क्या हो गया tubular secretion हुआ जिन चीजों को सिक्रीट करना था वो सिक्रीट कर दियेगा जैसे हमने अभी देखा potassium ion, hydrogen ion, sodium ion को सिक्रीट कर दिये अब जो बचा वो बचा एक urine, concentrated urine बचा उसको हमने जो है excret कर दिये ठीक है बच्चो तो यह जो हमारा topic था यह था urine information का आई होप आप लोगों को यह समझ आया होगा इसमें अगर आपको कोई भी doubt हो तो आप हमसे नीचे comment session में पूल सकता है बाकि first site पर जो mail ID और WhatsApp नमबर था उस पे भी हमको mail और WhatsApp कर सकता है just write high psych academy और हम आपको 24 hours के अंडर में हम आपको reply कर दिए और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं करा है तो चैनल को subscribe कर लीजिए बैल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको साइक एड़ी से आने वाली सब ये updates लगातार मिलती है ठीक है बच्चो जब तक के लिए good bye